नमस्कार, क्वेश्चन एंड आंसर सीरीज़ में आपका स्वागत करता हूं मैं। तो जो सबसे ज़्यादा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है हमें, और रिपीट भी हो रहा है, और हमें कुछ लोगों के दिमाग में जो डाउट्स है वो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देने वाला या क्वेश्चन मार्क क्या है, तो वो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लोग इसके ऊपर सवाल खड़ा करते हैं कि ये जो hydroponic fodder है इसमें और जो खेत में हरा चारा उगाते इसमें दोनों में फ़र्क क्या है। So what is the difference between hydroponic fodder and conventional fodder which is grown on land. तो मैं आपको एक फिजिकली अगर आप इसको देखेंगे तो फ़र्क आपको क्या दिखेगा मैं आपको बताता हूँ। अब ये मेरे हाथ में है ये मैट, सीधी सी बात है, ये है बार्ली, जौ बोलते हैं हम इसको। अभी हमने बार्ली का प्रोडक्शन निकाला, इसमें हम लोग मोस्ट प्रोबेबली मक्के का भी करते। तो अगर आप मक्के का सीड लो या फिर बार्ली का सीड लो, यही सीड अगर आप खेत में डालेंगे तो वो उगता है, और यही सीड अगर आप इस ट्रे में डालोगे तो ये भी उगता है। ये नेचुरल fodder है, ये कोई अलग कोई अलग प्रोडक्ट नहीं है कि कुछ लोग इतने कंफ्यूज हैं कि उनको ऐसा लगता है कि नहीं hydroponic fodder कुछ अलग है और जो खेत में चारा उगाया जाता है वो कुछ अलग है। अलग है डेफिनेटली, कुछ अगर फ़ायदा है तो इसमें अगर कुछ थोड़ा सा फ़ायदा दिखेगा तो इसमें ज़्यादा दिखेगा as compare to that. That is very definitely true. वो मैं आपको आगे जाके क्लियर करूँगा कुछ वीडियोस में, पर एक जस्ट एक छोटा वीडियो मैं आपको बना के, क्योंकि सवाल इतने आ रहे तो शुरुआत तो करना करना पड़ेगा ना कहाँ से। तो पहला सवाल मैंने यही खड़ा किया कि ये जो है इसमें और उसमें प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको बता। प्रॉब्लम कुछ नहीं है, ये भी हरा चारा है वो भी हरा चारा है। कुछ लोग इसको हरा चारा वर्ड यूज़ करने के लिए भी कंफ्यूज्ड है, या कुछ लोगों को लगता है ये अलग है या ये अलग है। अलग कुछ नहीं है, सिर्फ फिजिकली आप देखेंगे तो आपको एक चीज़ इसमें सही से दिखेगा, वो अलग ये है कि जो हम खेत में चारा उगाते हैं वो कम से कम एक या दो महीने के या तीन महीने के बाद हम उसको काट के निकालते हैं। तो जब हम काटते हैं तो उसकी जो स्टीम रहती है वहाँ से काटते हैं, तो जो एक दो तीन महीने में अगर जो रहता है तो वो जो उसका सीड है और उसके जो रूट्स हैं वो मिट्टी में मिल जाते हैं। ओके, और इसमें क्या रहता है, ये जो अगर जौ है या मक्के का, तो इसमें एक एडवांटेज आपको मिलता है कि इसका जो मूली है और इसका जो सीड है, ये दोनों चीज़ आपको ये fodder के साथ मिलता है, जो उसमें नहीं है। This is a four part fodder. ये चारा चार चीज़ों से बना चुक बन चुका है। एक इसमें एक तो ये रूट्स है, फिर इसमें सीड्स है, फिर ये स्टीम आता है और फिर लीफ आता है। और जो खेत में हम लोग जो खिलाते हैं वो सिर्फ स्टीम रहता है और लीफ रहता है। तो बेसिक डिफरेंस ये है। पर इतना तो आप पहला क्लियर कर लीजिए, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। This is not something different product, this is same product. जो आप खेत में उगाते वही ये है।
अलग कुछ नहीं होता है, सिर्फ तरीका अलग है, इसलिए इसमें हमको ये जो एडवांटेज मिलता है। इसमें ये एडवांटेज क्यों मिलता है? क्योंकि हम इसको ट्रे पे उगाते हैं। ऐसे तो बहुत पॉइंट्स है हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि इसको पानी कम लगता है, इसको एरिया कम लगता है, इसका जो बनाने का खर्चा वो भी कम आता है, इसको आपका मैन पावर है वो कम लगेगा, इसमें जो फर्टिलाइज़र यूज़ किया जाता है वो इतना कम है कि ना के बराबर है। तो कुछ चीज़ें ऐसी है। और इसमें जो प्रोडक्शन आता है वो कंसिस्टेंट आता है 365 डेज़। जो आप खेत में उगाते हैं वो 365 डेज़ आपको वही कंसिस्टेंसी मिलना बहुत मुश्किल है। तो कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स इसमें आपको डेफिनेटली दिखेंगे, ठीक है। पर कुछ लोगों को ये शंका है कि नहीं ये कुछ अलग है क्या? अलग बिलग कुछ नहीं है, ये वही है जो आप खेत में उगाते वही ये चारा है। So do not get confused कि ये कुछ अलग है और ये कुछ अलग है। मतलब देखिए, एक सिंपल सी बात बताता हूँ, जो पशु आहार हम खिलाते that is a different concept. हम जो मक्के का धान है या फिर कोई गेहूँ लेता है, चावल लेता है, उसको ग्राइंड करेंगे, फिर उसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, उसमें कुछ लोग यूरिया ऐड करेंगे और कुछ मोलासिस ऐड करेंगे और कुछ अलग अलग केमिकल्स ऐड करेंगे, फ्लेवर ऐड करेंगे और उसका एक प्रोडक्ट बनता है, फिर वो हम हमारे जानवरों को खिलाते हैं। ये ऐसा कुछ नहीं है, this is hundred and one percent natural. जो नेचुरल ग्रीन fodder हम खेत में उगाते, यह भी नेचुरल ग्रीन fodder है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसमें लिविंग बैक्टीरिया होता है, एंजाइम्स बोलते हैं हम लोग, और खेत में रहता है उसमें भी रहता है, बल्कि उसमें बहुत कम रहता है क्योंकि वो मैच्योर्ड प्लांट है। क्योंकि ये बहुत छः से आठ दिन का fodder होता है, इसलिए इसमें जो एंजाइम्स लेवल है वो बहुत हायर लेवल पर रहता है, मतलब मिलियंस में एंजाइम्स रहते हैं। That is the only one reason कि ये डाइजेस्टेबल है। ओके, कुछ जो क्रॉप्स हम खेत में उगाते हैं उसका जो नेचर होता है वो कभी-कभी एसिडिक होता है, इसका नेचर जो है ऑलमोस्ट अल्कलाइन या न्यूट्रल के आसपास है। दूसरी बात, जब आप, आप देखते तो ये मैंने आपको बताया कि दिखने में ऐसा है वैसा है दोनों fodder में। मेन एक और एक सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है इसमें जो आप जानना चाहते हैं, तो इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिए, जो खेत में चारा उगाते हैं डिपेंड्स आप कौन सा लगाते हैं, नेपियर लगाते हैं क्या, या फिर आप अल्फ़ा अल्फ़ा जो हम बरसीम बोलते हैं वो है क्या, या फिर मक्का लगाते हैं, कोई भी डिफरेंट, कोई गिन्नी गवत लगाता है, डिफरेंट अलग अलग नाम है अलग अलग चारे के, आप क्या लगाते हैं ऑन that basis उसके ऊपर डिपेंड रहता है कि उसमें फाइव परसेंट प्रोटीन है क्या, six percent, seven percent protein है क्या, ट्वेंटी परसेंट प्रोटीन है क्या। तो ये तो सब लैब रिपोर्ट पे पता चलता है। ओके, तो लैब रिपोर्ट से पता चलता है कि इसमें जो अगर बार्ली का hydroponic fodder देखेंगे तो इसमें 15 टू 20 परसेंट प्रोटीन है।
ठीक है, हम जब जानवरों को खिलाते हैं तो हमें बेसिकली कौन सी चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना है मैं आपको बता देता हूँ। आगे जाके तो इसके ऊपर हम बहुत डिटेल में बताएंगे, पर एक जस्ट शॉर्ट वीडियो में बताता हूँ। हम जब जानवरों को खिलाते हैं ये बहुत ज़रूरी है कि उसको हम हरा चारा मैक्सिमम खिलाने की कोशिश करो। उससे क्या होगा, उसका जो डाइजेस्टिबिलिटी रहता है ना वो सिस्टम स्मूथली चलता है। आप जितना एसिडिक फूड खिलाएंगे तो उनका डाइजेस्टिबिलिटी, डाइजेस्टिबिलिटी रहता है ना वो परेशानी में आ जाता है और आपका जो रिजल्ट्स है या फिर उनमें बीमारी बढ़ जाती है। तो ये जो हरा चारा है खेत में वो हम खिलाते हैं, पर उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू कभी-कभी बहुत कम होती है। इसमें न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा होने का कारण क्या है, क्योंकि it is a total food including roots and seed. जो खेत में रहता है उसमें रूट और सीड नहीं रहता है, इसलिए हमें उसमें जो है ना थोड़ा न्यूट्रिशन का डिफिशियंसी मिल सकता है, इसमें नहीं मिलता है। ओके, इसमें अच्छा खासा प्रोटीन है, फैट है, कार्बोहाइड्रेट भी अच्छा खासा रहता है, इसमें ईथर एक्सट्रैक्ट भी अच्छा है और सबसे इम्पोर्टेंट जो फाइबर भी रहता है ये भी है। हाँ, कुछ fodder ऐसे हैं जो खेत में उगाए जाते हैं वो it is rich in fibre definitely. ये हर चीज़ में कॉम्पीट नहीं कर सकता, ये ड्राई fodder के साथ कॉम्पीट नहीं कर सकता है। ये basically we can treat it as a green fodder and also as it is rich in nutrition, ये कुछ हद तक मतलब 50 टू 70% आपका जो न्यूट्रिशन का चैलेंज रहता है ना, या फिर जो एनर्जी लेवल आप जो आपके एनिमल्स को खिलाना चाहते हैं ना कि एक किलो में 2000 कैलोरीज है क्या, 2500 कैलोरीज है क्या, तो ऑन that basis ये उसको चैलेंज करता है। मतलब कुछ हद तक 50 टू 70%, 80% उनका जो कॉन्सेंट्रेट कैटल फीड आप जो है खिलाते हैं वो कम कर देता है। So this fodder is going to not only replace green fodder but also concentrate. तो ये एक बहुत बड़ा इसका प्लस पॉइंट है। तो ये एक पॉइंट मैं आपको जस्ट एक बताना चाहता हूँ सवाल का, बाकी तो बहुत, अ, इसके ऊपर मैं जवाब दे सकता हूँ। ये जो सवाल था कि दोनों सेम है क्या, डेफिनेटली जो खेत में उगाते वो और ये दोनों सेम है, बल्कि इसमें एडिशन ये है कि ये न्यूट्रिशन वैल्यू इसमें थोड़ा ज़्यादा होता है, डाइजेस्टिबिलिटी कोई इशू नहीं है और दूसरी सस्ता भी बनता है। तो आपको इसके बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है। ओके, सो I hope जो आपका, अ, कुछ लोगों का जो डाउट था कि इसमें कोई डिफरेंशिएशन है कि तो डिफरेंशिएशन नहीं, अगर है तो अच्छा है, कम तो कुछ नहीं है इसके अंदर। ओके, अ, उम्मीद करता हूँ कि जो मेरा जवाब है आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.